दोस्तों नमस्कार, Jaitaran News में आपका स्वागत है। औपचारिक रूप से बताना चाहूँगा, मेरा नाम आई बी खान है। आप हमें इस समय हमारे फेसबुक पेज पर भी देख रहे हो और यूट्यूब चैनल पर भी देख रहे हो। दरअसल आज बिलाड़ा की पावन नगरी में मैं मौजूद हूँ। बताना चाहूँगा, मैं इस समय गीतांजलि पब्लिक सीनियर सेकेंडरी विद्यालय में मौजूद हूँ। इस विद्यालय का कक्षा बारहवीं एवं कक्षा दसवीं का रिजल्ट परीक्षा परिणाम है जो शत प्रतिशत रहा है। और इस विद्यालय में बहुत सारे बालक बालिका है जिन्होंने न केवल विद्यालय का नाम रोशन किया बल्कि इस बिलाड़ा क्षेत्र का भी नाम रोशन किया। नौ साल से अधिक समय पहले इस विद्यालय की स्थापना हुई थी, जो आज भी शिक्षा के क्षेत्र में इस बिलाड़ा क्षेत्र में अपनी उल्लेखनीय पहट बना रखी है। और बात खेलों की करूं या सामाजिक सरोकार या सांस्कृतिक कार्यक्रम में हमेशा ये गीतांजलि पब्लिक सीनियर सेकेंडरी विद्यालय बिलाड़ा अग्रणी रहा है। और सहित यही कारण है कि इस विद्यालय के संस्था प्रधान है या स्टाफ है, तमाम है जो परिवार के रूप में यहाँ रहते हैं, हमेशा मौजूद रहते हैं। मैं अभी ऑफ the record बात हो रही तो पता चला कि यहाँ के जो व्यवस्थापक है जिन्होंने नौ साल में एक बार भी अवकाश नहीं लिया। बहुत महत्वपूर्ण ये एक जिम्मेवारी होती है किसी भी विद्यालय की। तो बहुत सारे ऐसे उदाहरण है इस विद्यालय और शायद यही कारण है कि पूरे बिलाड़ा इलाके में इस विद्यालय का नाम है। दर्जनों गांव के बालक बालिका है जो इस विद्यालय में पढ़ने के लिए आते हैं या आने के लिए शानदार वाहनों की भी माकूल व्यवस्था है, जैसा कि आप मेरे इस वीडियो में देखोगे। और बात भवन की करूं, विद्यालय भवन की करूं तो भवन भी शानदार भवन बना हुआ है, घर का भवन है इनका जो यहाँ के व्यवस्थापक है। तो बहरहाल मेरे साथ मेधावी बालक बालिकाएं हैं जिन्होंने बिलाड़ा का नाम रोशन किया और इस विद्यालय का नाम रोशन किया है। तो बहरहाल इनसे भी हम बातचीत करते हैं। हाँ बेटा, नाम जानना चाहूँगा आपका।
उर्मिला पटेल।
उर्मिला जी पटेल, बहुत बहुत बधाई हो। कितने क्या अंक बने आपके?
धन्यवाद। मेरे 96.20 परसेंटेज बने हैं ट्वेल्थ बोर्ड में। और
आ, आगे क्या तैयारी है अब आपकी?
आगे मैं यूपीएससी करना चाहूँगी और सबकी सेवा करना चाहूँगी, सिविल सर्विसेज में जाना चाहूँगी।
बहुत बड़ा ख्वाब है, हमारी शुभकामना आपके साथ है। विद्यालय में पढ़ाई का वातावरण कैसा था यहाँ?
बहुत अच्छा था, टीचर्स की मेहनत थी, सब बहुत अच्छा पढ़ाते हैं यहाँ पर। मैं तो कहूँगी कि I guess almost Bilara के सारे स्टूडेंट्स गीतांजलि स्कूल में ही पढ़े, क्योंकि यहाँ के टीचर्स बहुत अच्छा पढ़ाते हैं और इन्होंने बहुत मेहनत भी की है और है ना हर एक टॉपिक को बहुत अच्छी तरह से समझाते थे, चाहे वो मनी जी सर हो, चाहे वो बी ब्रिजेश जी सर हो, बीरबल सर हो, दिनेश जी सर हो, कोई भी सर हो, चंद्र प्रकाश जी सर हो, हर एक सर बहुत मेहनत करते थे और बहुत अच्छी तरह से पढ़ाते थे।
विद्यालय की आप कोई कोचिंग गए कि इसी विद्यालय में पढ़ कर आपने अंक अर्जित किए?
नहीं, मैं कोई कोचिंग नहीं करती थी, मैं यहीं से, से मतलब स्कूल से ही पढ़ाई करके जाती थी और घर पे पढ़ाई करती थी, सेल्फ स्टडी की है मैंने।
कितना समय लग पढ़ने में देते थे आप?
लगभग छः या सात घंटे देती थी दिन के, और एग्ज़ाम्स होते थे तो बहुत ज़्यादा, इससे भी ज़्यादा, आठ या नौ घंटे।
विद्यालय में आपके सहपाठी से किसी से प्रतिस्पर्धा थी? आपसे भी कोई ज़्यादा तैयार था या कंपटीशन जिसे कह सकते
हाँ, बहुत बहुत से लोग थे, बहुत से। फिर भी मतलब मैंने अपने मतलब रखा है अंदर कहना नहीं मैं इन सबसे आगे ज़रूर निकलूँगी और आज मैं यहाँ पर हूँ।
हैं? बहुत बहुत अच्छा लगा। हाँ बहन, आपका नाम जानना चाहूँगा।
मेरा नाम मोनिका पटेल है।
कौन सी कक्षा में थे आप?
मैं क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश मीडियम से।
ए, ए, कितने अंक है?
मेरे एटी एट पॉइंट फोर्टी है।
क्या बनना चाहते हो आप?
मुझे भी सिविल सर्विसेज में ही ज्वाइन करना है और मुझे भी मतलब S S C C G L की प्रिपरेशन करनी है आगे।
पढ़ाई का वातावरण इस विद्यालय में कैसा था?
स्टडी के मतलब स्टडी के अकॉर्डिंग देखें तो इस स्कूल में स्टडी बहुत ज़्यादा अच्छी है और प्लस यहाँ पे सब टीचर्स का मतलब सपोर्ट भी है। स्टूडेंट्स भी यहाँ पे मतलब डिसिप्लिन है अच्छा मैनेजमेंट है।
हाँ बहन, आपका नाम जानना चाहूँगा, कितने क्या अंक मिले?
मेरा नाम टिया दवे है और मैंने ट्वेल्थ क्लास में 93 परसेंटेज बनाए हैं।
ए, कौन से विषय में, कौन सा विषय था? साइंस?
मेरा मैथ्स था, मैं साइंस मैथमेटिक्स से बिलोंग करती हूँ।
बहुत मेहनत करनी पड़ी होगी।
हाँ बहुत।
ए, कितना समय देते थे पढ़ाई में आप?
मैं भी सात से आठ घंटे तो ऐसे रेगुलर देती थी और एग्ज़ाम के टाइम में ज़्यादा ही।
विद्यालय में शिक्षक का माहौल कैसा था?
बहुत अच्छा था, सारे टीचर्स बहुत मोटिवेट करते थे, बिल्कुल भी डीमोटिवेट होने नहीं देते थे और हर टॉपिक को बहुत अच्छे से समझाते थे।
गंभीरता के साथ, गंभीरता के साथ समझ जाते थे।
हाँ हाँ।
ए, क्या बनना चाहोगे भविष्य में आप?
मुझे यूपीएससी करनी है, मैं कलेक्टर ही बनना चाहती हूँ।
अच्छा, आप कलेक्टर बने, बहुत बड़ा सपना है, लक्ष्य आपने निर्धारित कर दिया।
हाँ। मुझे यूपीएससी करनी है, मैं कलेक्टर ही बनना चाहती हूँ। उसके लिए मैं पूरी मेहनत करूँगी और गीतांजलि का नाम रोशन करूँगी।
आप आदर्श किससे मानते हो अपना?
मेरे माता पिता और मेरे पेरेंट्स और मेरे टीचर्स सारे।
आपके भी कोई प्रतिद्वंदी थे कक्षा में?
हाँ बहुत थे। बहुत सारे थे।
और होना भी चाहिए, लाजमी बात है, प्रतिस्पर्धा से ही प्रतिभा में निखार आता है।
हाँ।
हाँ बहन, आपका नाम जानना चाहूँगा।
मेरा नाम खुशबू पटेल है।
कौन सी कक्षा में थे?
मैं टेंथ में।
ए, कितने अंक आए?
Ninety point six seven percent.
ए, आने की उम्मीद थी?
हाँ।
ए, कम तो नहीं आए?
नहीं।
ए, जितनी मेहनत की उतनी आगे आगे ए, क्या रहेगा आपका?
हाँ। मैं मैथ्स।
मैथ्स लेंगे, बहुत कठिन है।
हाँ।
कर लेंगे।
हाँ मेरी ओर से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और ये बच्चे हैं इस विद्यालय में जिनका हौसला है आगे बढ़ने का। हाँ आपका नाम जानना चाहूँगा।
मेरा नाम मनोहर लाल
कौन सी कक्षा में थे?
टेंथ क्लास ninety one point thirty three.
कितने अंक बने? अच्छे बने। पढ़ाई अच्छी थी?
हाँ।
कितना समय देते थे पढ़ाई को?
चार से पाँच।
चार से और विद्यालय का माहौल?
अच्छा था बहुत।
इस विद्यालय में बहुत सारे हैं, सबसे अच्छे अच्छे हैं। बुरा कौन लगता है?
कोई नहीं, सब अच्छे हैं।
सब अच्छे? अच्छे ही होने चाहिए। हाँ भाई साहब, आपका नाम जानना चाहूँगा।
रविंदर सीरवी।
कितने क्या अंक बने, कौन सी कक्षा में थे?
मैं ट्वेल्थ मैथ्स में था और ninety point eight zero percentage बना है।
क्या बनना चाहते हो आप?
मैं S S C C G L की तैयारी करके इनकम टैक्स ऑफिसर बनना चाहता हूँ।
इनकम टैक्स पूरी थोड़ी पड़ी हुई है?
हाँ। हाँ पूरी थ्योरी पढ़ी है।
कैसे क्या दाखिला लिया जा सकता, किसमें क्या कर?
हाँ सब कुछ तैयार है।
विद्यालय का माहौल कैसा था?
विद्यालय का माहौल बहुत अच्छा था, सारे टीचर बहुत अच्छे पढ़ाते थे और कोई टीचर ऐसा नहीं था कि मतलब क्लास में एबसेंट हो जाए या फिर ना पढ़ाए, सब बच्चे पढ़ाते थे।
उन बच्चों को क्या कहना चाहोगे जो दाखिला लेने का विचार रखते हैं, जिनके अभिभावक भी विचार रखते हैं, उनके बारे में क्या कहना चाहोगे कि इस विद्यालय में आना चाहिए या कहीं अन्यत्र जाना चाहिए?
नहीं, अन्यत्र जाने की ज़रूरत ही नहीं है। इस विद्यालय में आओगे तो आपके चाहे सेवेंटी हो या सिक्सटी हो, आप कितने भी परसेंटेज बना सकते हो, इतना माहौल अच्छा है।
कोचिंग वगैरह की गई?
नहीं, कोचिंग नहीं, सेल्फ स्टडी।
बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारी ओर से। हाँ भैया, आपका नाम जानना चाहूँगा।
मेरा नाम वीरेंद्र बिश्नोई है।
कौन सी कक्षा में थे?
ट्वेल्थ मैथ्स
कितने के अंक बने?
ninety one percentage.
91। क्या बनना चाहोगे अब?
मैं एनडीए की तैयारी करके आगे ऑफिसर बनना चाहता हूँ अफसर।
विद्यालय में शिक्षक का माहौल कैसा था?
विद्यालय में सारे शिक्षक बहुत बहुत अच्छी अच्छी तरह से पढ़ाते थे और पूरी मेहनत करते थे।
और ऐसे कौन से जो अध्यापक है जो ज़्यादा प्रेशर करते थे पढ़ाई के लिए, जो अपन को बुरा, हालांकि कहते तो अपने हित में, लेकिन अपन को बुरा लगता था, वो कौन से अध्यापक?
नहीं, कोई ऐसे नहीं थे, सब अच्छे थे।
सब अच्छे, ऐसे नहीं वो सामने खड़े इसलिए कह रहे हो।
नहीं नहीं।
तो बहरहाल ये एक विद्यालय का माहौल है, शिक्षा का माहौल है। मेरे साथ इस विद्यालय के संस्था प्रधान को व्यवस्थापक श्री पटेल साहब, आपका स्वागत है।
धन्यवाद जी सर।
ए, कैसा क्या माहौल है आपके विद्यालय में? मैंने देखा है, क्या क्या समय देते हो, आगे की क्या रहेगा आपका इस विद्यालय में?
जी सर, जब हम लोगों ने विद्यालय स्टार्ट किया था तो पहले साल में सेवेंटी फाइव स्टूडेंट थे और अब हम अभी हमारे पास में ग्यारह सौ प्लस बच्चे हैं इस समय। और इस बार साइंस में भी एक सौ चवालीस बच्चे थे, जिसमें से नब्बे प्लस बारह बच्चे थे और अस्सी से ऊपर लगभग उनचालीस बच्चे थे। और हम लोग ये चाहते हैं कि जो भी बच्चा यहाँ से निकले वो कहीं ना कहीं कहीं सरकारी जॉब के अंदर या कोई प्राइवेट कंपनी, बड़ी कंपनी के अंदर कहीं ना कहीं अच्छी जगह जाकर वहाँ पर वो काम करे।
और जो भी स्टाफ है, हमारा ये मोटिव रहता है कि बच्चा बिल्कुल भी डीमोटिवेट नहीं हो। अगर वो बच्चा अगर सेवेंटी परसेंट भी टेंथ पे कहीं अदर स्कूल से बना के आ रहा है तो हम लोगों ने उनको 92, 93, 97 तक हम लोगों ने उनको पहुंचाया है। अभी जितने भी बच्चे जो 90 प्लस इस बार बनाए हैं, उनके आप देखोगे तो रिकॉर्ड में उनके टेंथ में सात से आठ परसेंट कम बने थे अदर स्कूल में, लेकिन जैसे यहाँ पे वो आए, उन्होंने रेगुलर इलेवंथ और ट्वेल्थ रेगुलर यहाँ रखी और कंटिन्यू वो स्कूल कंटिन्यू आए, एक दिन भी उन्होंने गैप नहीं रखा, तो उनके परसेंटेज में सात से आठ परसेंट हर बच्चे के प्लस हुए हैं। और इसके अलावा कुछ बच्चे ऐसे भी थे जिनका सिक्सटी फाइव था टेंथ में और वो भी एटी टू, एटी फाइव के आसपास पहुँचे हैं।
अ, सर जानना चाहूँगा कमज़ोर विद्यार्थियों के लिए क्या व्यवस्था है आपके इस विद्यालय में? बहुत सारे देहाती रूरल है, सुदूर गांव, उनके लिए, क्योंकि शहर के बच्चे तो ट्यूशन भी कर लेते हैं और कोचिंग भी जा रहे हैं। हालांकि आपके इस विद्यालय में मैंने जाना कि कोई कोचिंग नहीं जाता, अ, बावजूद इसके क्या व्यवस्था है?
जी सर, जैसे मान लो जैसे कोई बच्चा एवरेज है या फिर वीक है और वो चाहता है कि मेरे पढ़ने में उसमें ललक है, पहले हम लोग उसको जज करते हैं कि ये बच्चा बायो मैथ के लायक है या नहीं है। अगर हमें लग रहा है कि लायक नहीं है लेकिन वो उसके मन के अंदर है कि नहीं मैं बायो या मैथ लेके आगे कुछ बड़ा कर सकता हूँ, तो हम लोगों ने जिसके 47 परसेंट थे टेंथ में और बायो साइंस के अंदर था, वो बच्चा भी यहाँ से 75 परसेंट बायो से वो निकल चुका है। आज चार पाँच साल पहले की ये बात है, उस बच्चे के पेरेंट्स भी नहीं थे और हम लोगों ने फीस में भी उसको 50 परसेंट रियायत दी थी। हम ये सोचते हैं कि जिस बच्चे के फादर नहीं है हम उसको 50 परसेंट फीस में रियायत ज़रूर देते हैं स्कूल की तरफ से।
अब जो ये बालक बालिका है जिन्होंने अपना नाम भी किया और इस विद्यालय का भी नाम रोशन किया, इनके लिए क्या विशेष रहेगा?
जी सर, हम ये चाहते हैं कि जैसे मान लो आगे ये कहीं पर भी पढ़ना चाहते हैं तो हमारी ये सपोर्ट रहता है कि उनको जितनी हो सके स्कॉलरशिप मिले, या जहाँ पर भी हमारी जान पहचान है हम कोशिश करते हैं कि वहाँ पे उनको फिफ्टी परसेंट, एट्टी परसेंट तक स्कॉलरशिप मिले। और मैं कोशिश करूँगा कि इनको आगे भी रहने की सुविधा और कहीं भी ये अच्छे कॉलेज के अंदर जहाँ पे भी एडमिशन लेते हैं वहाँ पर भी इनको मैं स्कॉलरशिप दिलाने की कोशिश करूँगा। और मेरा ये सहयोग रहेगा कि आगे भी ये प्रॉपर इनको गाइडेंस स्कूल की तरफ से मिलता रहे और स्टाफ लोग भी इनको प्रॉपर गाइड करते रहें ताकि कहीं ना कहीं अच्छा मुकाम भी हासिल करें।
अ, कितने गाँव के बच्चे आते हैं आसपास के आपके?
जी, तकरीबन हमारे पास चौदह बसें हैं और हम लोग चालीस गाँवों को कवर करते हैं बिलाड़ा के आसपास के।
बहुत लंबा एरिया है।
जी जी, हमारी बस देखो आप लगभग एक राउंड में अगर जाने का है तो 120 किलोमीटर अप डाउन का एक बस का मैक्सिमम रहता है और एक से डेढ़ घंटे का टाइमिंग एक बस ले लेती है। और सभी बच्चे बस में आराम से आते हैं और क्लासों के अंदर भी प्रॉपर व्यवस्था है और जितनी सीटिंग होनी चाहिए, जो कैपेसिटी होनी चाहिए गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग, सारी हम उसको फॉलो करते हैं।
अ, नवाचार क्या रहेगा आगामी सत्र में इस विद्यालय में?
जी, हम लोग जितने भी रूम हैं उनमें डिजिटलाइज कर रहे हैं और पूरा कैंपस वाईफाई है। हम लोग ये रखेंगे कि क्लास के साथ साथ हम आधा घंटा एक घंटा शाम को हम यूट्यूब पे भी, भी हमारे वीडियो डालेंगे। जो भी डाउट क्लासें रहेगी, अगर बच्चे को प्रॉपर वो टाइम स्कूल में प्रॉपर मतलब वो कवर नहीं कर पा रहा तो हम साइड में भी डाउट क्लासेस भी हम लोग इवनिंग में इस बार रखने की सोच रहे हैं। और हम लोगों ने इस बार नीट और आईआईटी का भी स्कूल फाउंडेशन हम लोगों ने इलेवंथ में इस बार चालू किया है, इलेवंथ ट्वेल्थ के अंदर। और सारा जो मटेरियल है वो पब्लिश होकर कोटा से हम लोगों ने मंगवा दिया है। और इसमें हम लोगों का जो एक्सपीरियंस है, जो दस साल का जो ज़्यादा का जो मेरा एक्सपीरियंस है, उसको पूरा इसमें हम लोगों ने यूज किया है। और इस बार केमिस्ट्री में भी मेरे जैसे दो बच्चों के हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आए हैं और फिजिक्स में भी नाइन्टी नाइन स्कोर रहा है और बायो में भी नाइन्टी नाइन हाईएस्ट रहा है और मैथ में भी हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड दो बच्चों के आए हैं।
अ, मैंने अभी सुना कि आपने नौ सालों में एक ही अवकाश नहीं लिया।
जी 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 सर, देखो आ, क्या होता है कि जब लगाव ज़्यादा होता है बच्चों से और स्कूल के प्रति भी होता है तो फिर वो मन नहीं करता कि हम कहीं रुकें, और अगर छोटा मोटा काम भी होता तो मैं उसको अदर टाइम में करने की कोशिश करता हूँ और चाहता हूँ कि जितना हो सके बच्चों को टाइम दूँ।
तो बहरहाल ये थे पटेल साहब जो इस गीतांजलि पब्लिक उच्च माध्यमिक विद्यालय बिलाड़ा के व्यवस्थापक भी, व्यवस्थापक भी कह सकते हैं, संस्था प्रधान भी कह सकते हैं और नींव के पत्थर भी कह सकते हैं। दारोमदार इन पर है। मेरे साथ एक गुजर साहब है जो हमारे इलाके से बहुत ताल्लुक़ रखते हैं। गुजर साहब से आग्रह करना चाहूँगा। हाँ गुजर साहब, स्वागत है आपका बिलाड़ा की धन्य धरा पर।
नमस्कार, कैसे?
क्या सेवाएं दे रहे हो आप?
मैं तो व्यवस्था में दे रहा हूँ, व्यवस्थाएं संभाल रहा हूँ मैं।
ए, कितने बालक बालिकाएं हैं अपने इस विद्यालय में?
साढ़े ग्यारह सौ के लगभग अभी।
साढ़े ग्यारह सौ।
जी।
परीक्षा परिणाम से संतुष्ट हो?
बिल्कुल सर, बहुत खूब है।
आ, आगे क्या रहेगा आपका?
जो हमारे सामने कमी निकल रही है उसको धीरे धीरे सुधारने की कोशिश कर रहे हैं कि कोई कमी नहीं बचे, ये निखार है पूरा।
हर तरीके से विद्यालय में भी निखार आएगा और शिक्षा में भी निखार आएगा। तो बताना चाहूँगा मैं इस समय गीतांजलि पब्लिक उच्च माध्यमिक विद्यालय बिलाड़े में मौजूद हूँ। तमाम उन अभिभावकों से भी मेरा आग्रह है कि एक बार आप इस विद्यालय में अपने बालक बालिकाओं का प्रवेश दिलाने से पहले एक बार यहाँ आकर ज़रूर देखें। ये ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें ही एडमिशन दिलाए, दाखिले दे, अलबत्ता एक बार आप ज़रूर यहाँ आकर इससे संपर्क कर सकते हैं। तो बहरहाल एक भाई साहब और है जो लंबे समय से इस विद्यालय से जुड़े हुए हैं, मेरी तरह से ये भी एक साधारण व्यक्ति है, व्यापारी है। हाँ भाई साहब, नाम जानना चाहूँगा।
जी सर, मेरा नाम राजू राम पटेल है सर।
बालक बालिका पढ़ते हैं आपके भी?
मेरे इंग्लिश मीडियम, फिर मैंने यहाँ पे दाखिला दिया इनको एट्थ और टेंथ में, और यहाँ से मुझे अच्छा रिजल्ट मिला और अच्छा बेनिफिट मिला यहाँ से।
फीस तो टाइम पे है, मैंने सुना अब सबसे पहले फीस आप ही भरते हो।
सर फीस का ऐसा है, हम व्यापारी आदमी का हमें कभी टाइम मिलता है या नहीं मिलता है, उस बार बार हम परेशान हैं, उस इसकी वजह से हम एक साथ इनका फीस जमा करवाते हैं तो बार बार साल भर सामने देखने का काम नहीं रहता है।
और वैसे भी फीस के मामले में ज़्यादा विद्यालय प्रबंधन है जो परेशान नहीं करते हैं, लेकिन तमाम ऐसे अभिभावक उनसे भी आग्रह करना चाहूँगा कि किसी भी विद्यालय में आप अपने बच्चों को पढ़ाएं, लेकिन फीस का भुगतान आप समय पर करें, क्योंकि आर्थिक स्थिति मजबूत होगी तो विद्यालय भी मजबूत होगा और शिक्षा के क्षेत्र में भी क्रांति आएगी, शिक्षा में भी निखार आएगा। तो बहरहाल दीजिए मुझे इजाज़त, मैं आईबी खान जो इस समय बिलाड़ा की धन्य धरा पर मौजूद हूं और गीतांजलि पब्लिक उच्च माध्यमिक विद्यालय बिलाड़ा में मौजूद हूं। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।